Hello guys, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं विकास साहू और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं मेरी एक और नई वीडियो में। तो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं एक ऐसे मोबाइल के बारे में जिसकी लॉन्चिंग तो अभी समथिंग तीन दिन पहले है, यानी तीन दिन अभी बाकी हैं लॉन्चिंग के लिए, पर उसकी जो फ़ोटोज़ हैं वो अभी लीक हो चुकी हैं। तो उसके बारे में मैं आज बताने वाला हूं कि वह मोबाइल कौन सा है और किस तरीके का यह दिखता है, तो उसके बारे में मैं आज बताने वाला हूं आपको। तो गाइज़, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें और यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम की आईडी शो कर रही होगी तो जाकर इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लें। मैं वहाँ पर अपडेट देता रहता हूँ कि कौन सी वीडियो पहले आनी हो, कौन सी वीडियो बाद में आएगी। तो गाइस, जैसा कि मैंने आप आप सभी को बताया कि मैं आज ऐसे मोबाइल के बारे में बात करने वाला हूं कि जिसकी लॉन्चिंग तो अभी तीन दिन पहले, तीन दिन बाकी है, पर उसकी जो फ़ोटोज़ वगैरह हैं वो लीक हो चुकी हैं और यह मोबाइल कैसा दिखता है तो वह मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि यह मोबाइल गाइस, जैसा कि आपने देखा होगा कि सैमसंग का फोल्डेबल एक मोबाइल है, सैमसंग गैलेक्सी का एक फोल्डेबल जो किताब की तरह होता है वह एक मोबाइल है। तो सेम वैसा ही उसी बेस पर एक ओप्पो ने एक और मोबाइल लॉन्च किया, लॉन्च करने वाला है, अभी लॉन्च हुआ नहीं है। उसका नाम है नाम है Find N, इसका मॉडल का नाम रखा गया है Find N. तो गाइज, ये जो मोबाइल है इसकी जो कुछ फ़ोटोज़ वगैरह लीक हो गई, जिसको इन फ़ोटोज़ को रेंडर कहते हैं, यदि आप जानते होंगे तो बताने की ज़रूरत नहीं है। तो गाइज, ओप्पो का ओप्पो का पहला Foldable smartphone जो है Find N 15 December को अभी लॉन्च करने जा रही थी कंपनी, तो उसकी कुछ पिक्स लीक हो चुकी हैं। तो गाइज, इन फ़ोटोज़ में जो है उस स्मार्टफोन का किस टाइप किस टाइप का वेरिएंट है वो सामने आ चुका है कि कौन सी डिस्प्ले कहाँ पर है और कौन सा कैमरा है और कितने कैमरा है और यह फोल्डेबल है और किस तरीके की डिस्प्ले है, तो ये सामने आ चुका है। तो ये मैं आपको अभी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से वो दिखता है। तो इन फोटोज़ को social media social media user एवाइन एवाइन इनाइव इनाइब्लास इनाइब्लास ने इनको लीक कर दिया है। हेडलाइन में देखा जा रहा है कि Oppo find Find N जो है वह Foldable smartphone है। इसमें कुछ चार चार फ़ोटोज़ लीक हुई हैं जिसमें साफ नज़र आ रहा है कि इसका जो स्मार्टफोन का डिज़ाइन कैसा है और इसके कितने कलर कलर ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे अभी पंद्रह तारीख को जब ये लॉन्च होगा तो आपको कितने कलर ऑप्शन देखने को मिलेंगे, तो ये साफ साफ देखा जा रहा है।
ये स्मार्टफोन सैमसंग गैलेक्सी की तरह फोल्डेबल है। इसके फ्रंट में यदि देखा जाए तो इसमें डिस्प्ले जो है पंच होल डिस्प्ले यूज़ की गई है और जिसके सेंटर में एक सेल्फी कैमरा भी दिया गया है। और गाइज इसके बैक साइड की बात करें तो इसमें ट्रिपल कैमरा स्लॉट मिल रहा है आपको, जिसमें तीन कैमरे के साथ एक ए एल ब्यूटी का भी ऑप्शन मिलेगा। और गाइज अभी देखा जा रहा है कि आजकल जो जितने भी स्मार्टफोन मार्केट में आ रहे हैं तो उनमें हर हर मोबाइल में मतलब टाइप सी पोर्ट आने लगा है। गाइज तो गाइज ओप्पो क्या कर रहा है कि इसमें भी टाइप सी पोर्ट आपको प्रोवाइड कर रहा है। और गाइज इस फोटो में आप आप देख सकते हैं कि यह as it is Samsung Galaxy जो फोल्डेबल स्मार्टफोन आया था, सेम वैसा ही ये ये भी दिखता है। रेंडर को फ़ोन फ़ोन के डिज़ाइन के हिसाब से हिसाब से तैयार किया जाता है। हालांकि रेंडर में जैसा जैसा दिख रहा है एज it is वैसा ही डिज़ाइन आपको अभी जब ये लॉन्च होगा वैसा ही आपको देखने को मिलेगा। ये बात अभी तय नहीं है। फ़ोन के सही डिज़ाइन से से 15 दिसंबर को ही पर्दा उठेगा कि कैसा मोबाइल आना है और कैसा नहीं। पर ये बात क्लियर है कि जैसा सैमसंग गैलेक्सी का फोल्डेबल जो स्मार्टफोन है सेम वैसा ही ये भी ऐसा ये मिलेगा Oppo Find N, ये भी सेम वैसा ही उसी प्लेटफॉर्म पर बन, बना हुआ है और ये आप देख सकते हैं। तो चलिए गाइज आज का यह वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत। और गाइज अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दो यार, सिर्फ आपका सपोर्ट ही तो मांग रहे हैं गाइज, कर दीजिए, मुझे पता है आप, आप सब्सक्राइब कर देंगे। तो चलिए गाइज अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।